ज्वेलरी लूट का और एक मामला उजागर। लुटेरों ने दिया पुलिस विभाग को खुला चॅलेंज। जूनी बस्ती बारीपुरा में सोहन ज्वेलर्स के सामने 25 तोला सोने पर हाथ साफ। सोमवार की सुबह बांगरे ज्वेलर्स के लूट की मामले की जांच फ्रेजरपुरा पुलिस करी रही थी। उसी समय सोमवार की शाम फिर एक बार लुटेरों ने बडनेरा जूनी बस्ती में दस्तक दी। बडनेरा जूनी बस्ती बारीपुरा में विश्वजीत रामदास डुमरे का सोहन ज्वेलर्स नामक दुकान है। उनके छोटे भाई धर्मवीर रामदास डुमरे की अब्दुल कलाम मार्केट नई बस्ती में दुकान है। रोज शाम को धर्मवीर रामदास डुमरे हर रोज की तरह अपनी दुकान बंद करने के बाद अपने भाई विश्वजीत डुमरे के सोहन ज्वेलर्स नामक दुकान के पास जाकर खड़े हुए। विश्वजीत रामदास डुमरे यह नई बस्ती बडनेरा के झंझाड़पुरा के निवासी है। हमेशा की तरह दोनों भाई सोहन ज्वेलर्स के पास खड़े थे। साथ ही विश्वजीत रामदास डुमरे ने अपने ब्लैक कलर के सुपर स्प्लेंडर एम एस सत्ताईस डी आर अट्ठावन इक्यावन की डिक्की में 25 तोले सोने के गहने रखे थे। दोनों भाई हमेशा की तरह दुकान बंद करने के बाद निनावे ज्वेलर्स के पास कुछ देर के लिए खड़े रहे। तभी पैदल आते हुए एक लुटेरे ने चुपचाप से विश्वजीत डुमरे की स्प्लेंडर की डिक्की से 25 तोला सोने को लेकर रफू चक्कर हो गया, जिसकी कीमत साढ़े सत्रह लाख बताई जा रही है। 25 तोले आभूषण की थैली पास ही खड़ी गाड़ी के डिक्के से चुराकर चोर रफू चक्कर हो गया, जो काले रंग के कपड़े पहने था। उल्लेखनीय बात है कि सोमवार को बडनेरा जूनी बस्ती का साप्ताहिक बाजार रहता है, जहां पर काफी चहल पहल होने की वजह से लुटेरा कुछ दूर जाने के बाद भीड़ में गुम हो गया, जिसने काले रंग के कपड़े पहने थे। यह घटना शाम साढ़े सात से आठ के बीच की बताई जाती है तथा जूनी बस्ती से नए बस्ती तक की रास्ते पर चोरों ने विश्वजीत डुमरे की रेकी करने का संदेह भी जताया जा रहा है। घटना की जानकारी मिलते ही Badnera police, fingerprint expert, dog squad घटनास्थल पहुंचे तथा आसपास के एरिया की सीसीटीवी फुटेज भी खंगाली जा रही है। सोमवार की सुबह उत्तम नगर के बांगरे ज्वेलर्स की घटना ताज़ा होने के बावजूद उसी दिन शाम को इस प्रकार की ज्वेलरी की लूट पुलिस विभाग को खुला चैलेंज दे रही है। अब पुलिस इन लुटेरों तक कब पहुंचेगी, ये देखने की बात होगी। Crime report, Mandal news, Amravati.